दोस्तों आज हम बनाएंगे Street Style Maggi Bhelpuri, जो होगी खाने में बहुत ही टेस्टी। दोस्तों अगर आपने ये आज से पहले नहीं बनाई है तो एक बार इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये खाने में बहुत ही टेस्टी होती है और इसको बनाएंगे हम बहुत ही फटाफट से। तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे ले ली है मैगी, इसको मैंने क्रश कर लिया था छोटे-छोटे टुकड़ों में, आपको भी इसी तरीके से क्रश कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है एक पैन, इसको मैंने रखा है मीडियम लो फ्लेम पे। तो सबसे पहले यहाँ पे डाल लेंगे ऑयल, एक से दो चम्मच मैंने यहाँ पे ऑयल लिया है, रिफाइंड ऑयल है। आप यहाँ पे बटर का भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसमें डालेंगे टेस्ट मेकर यानी कि मैगी मसाला, ये मैंने हाफ ही लिया है, अभी इसका हाफ ही करेंगे यूज़, हाफ बाद में बताऊंगा आपको कहाँ पे यूज़ करना है। तो चलिए इसमें मैगी डाल देते हैं। तो मैगी डालने के बाद इसको सौते करेंगे एक से दो मिनट के लिए। दोस्तों इसको कंटिन्यू सौते करना है, इसको छोड़ना नहीं है, नहीं तो मैगी एक तरफ से जल जाएगी। तो इसको कंटिन्यू सौते कर लेते हैं। तो मैगी को कंटिन्यू चलाते हुए हमें एक से दो मिनट हो चुके हैं। ये हल्की हल्की देखिए दोस्तों ब्राउन हो चुकी है। तो इसको एक से दो मिनट के लिए और भून लेते हैं। तो एक से दो मिनट भी हो चुके हैं। ये देखिए दोस्तों गोल्डन ब्राउन हो चुकी है मैगी बिल्कुल। अब फ्लेम को कर लेते हैं ऑफ और इसको निकालते हैं एक बॉल में। तो मैगी को निकाल लेंगे एक बॉल में। दोस्तों मैंने यहाँ पे मैगी को बिल्कुल ठंडा कर लिया है और ये बहुत क्रिस्पी हो चुकी है। तो अब इसमें ऐड करेंगे कुछ सब्जियाँ। तो सब्जियों में यहाँ सबसे पहले मैंने लिए हैं बारीक कटा हुआ प्याज। ये एक मीडियम साइज़ का प्याज था, इसको मैंने बिल्कुल बारीक बारीक काट लिया है। तो प्याज को यहाँ पे ऐड कर लेते हैं। प्याज मैंने यहाँ पे लिया है एक से दो चम्मच। तो प्याज को ऐड करने के बाद दोस्तों इसमें डालेंगे एक टमाटर। मैंने यहाँ पर एक मीडियम साइज़ का टमाटर लिया था, जिसको मैंने बिल्कुल बारीक बारीक काट लिया है। तो टमाटर भी डालेंगे दो से तीन चम्मच। अब इसके बाद डालेंगे दोस्तों खीरा। खीरे को भी आपको बारीक बारीक काट लेना है और इसका जो खीरे का जो बीज का पार्ट होता है वो मैंने हटा दिया था। तो खीरे के बाद दोस्तों इसमें डालेंगे एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च स्पाइसी के लिए। अगर आप इसको बच्चों के लिए बना रहे हैं तो ग्रीन चिली आप स्किप भी कर सकते हैं। अब उसके बाद मैंने लिया है यहाँ पर मसाला पीनट, या आप किसी भी कंपनी का ले सकते हैं, ये पैकेट में आती है। तो मैंने हाफ पैकेट यूज़ करा है। Bhelpuri में इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। उसके बाद डालेंगे इसमें नवरत्न नमकीन, ये भी आपको पैकेट मिल जाएगा, इसका भी मैंने हाफ पैकेट यूज़ करा है। अब डालेंगे दोस्तों टेस्ट मेकर मैगी मसाला, जो हाफ हमने बचा रखा था वो इसमें पूरा ही डाल देंगे। अब मैगी मसाले से इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है दोस्तों। तो मैगी मसाले के बाद इसमें ऐड करेंगे नमक स्वाद अनुसार। दोस्तों नमक यहाँ पे आपको कम डालना है क्योंकि मैगी मसाले में भी नमक होता है, तो इसलिए बैलेंस में डालेंगे। और उसके बाद डालेंगे थोड़ा सा इसमें चाट मसाला टेंगीनेस के लिए। अब उसके बाद मैंने यहाँ पर डाला है बारीक कटा हुआ हरा धनिया।
हरा धनिया डालने के बाद इसमें डालेंगे आधा कटा हुआ नींबू। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैंने नींबू लिया है आधा कटा हुआ, तो नींबू ऐड कर लेते हैं। और जो नींबू के ये जो एक दो बीज गिरे हैं इनको हटा लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो नींबू डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दोस्तों नींबू आपको तभी डालना है जब आप इसको सर्व करने वाले हों, नहीं तो नींबू डालने से जो मैगी का एक करारापन है वो चले जाता है, मैगी थोड़ी सी सौगी हो जाती है, तो bhel puri खाने में मज़ा नहीं आएगा। तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं दोस्तों। तो मैगी की bhel puri बन के बिल्कुल तैयार है Street Style में। दोस्तों आप इसको बनाइए और खाइए, एंजॉय कीजिए। एक बार इसको जरूर बना के देखिएगा दोस्तों, ये आपको बहुत पसंद आएगी। तो रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर comment ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स को इसको शेयर करें। मिलते हैं दोस्तों ऐसी किसी रेसिपी के साथ।